स्वागत है आपका एक और फैंटास्टिक वीडियो में। आज हम लोग पढ़ेंगे सहअभाज्य संख्या, judwa abhajya sankhya, apekshit abhajya sankhya। अंग्रेजी में बोलेंगे coprime number, twin prime number, relatively prime number। ये अक्सर ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है रेलवे और एसएससी में, बच्चे इसमें अंतर नहीं कर पाते हैं। तो चलिए आज देखते हैं, ठीक है। sah abhajya sankhya, coprime number क्या होता है? दो abhajya sankhya का समूह sah abhajya sankhya कहलाता है। पहली बात कि abhajya sankhya होता क्या है? वैसा संख्या जो एक से कटे और अपने आप से कटे, जैसे 2, 3, 5, 7, 11, 53, 31, ये सब क्या है? सिर्फ एक से कटता है और अपने आप से कटता है और किसी से नहीं कटेगा। वहीं अगर हम कहें कि क्या 6 abhajya sankhya है, तो नहीं, क्योंकि ये 2 से भी कटता है, 3 से भी कटता है। तो abhajya sankhya का शर्त है, हम पिछले वीडियो में बताए हैं कि वैसा संख्या जो एक से कटे और अपने आप से कटे उसको क्या बोलेंगे? abhajya sankhya बोलेंगे। तो मतलब किसी भी दो abhajya sankhya का समूह क्या कहलाएगा? sah abhajya sankhya। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे 2 17 दोनों abhajya sankhya है, 5 13 दोनों abhajya sankhya है, 2 5, 5 7, 3 5, देखो ये सब क्या है? sah abhajya sankhya है। हम लोग बचपन से ये पढ़े होते हैं कि जिन दो संख्याओं का HCF 1 हो उसे sah abhajya sankhya कहते हैं, लेकिन नहीं, ये जो परिभाषा है ये है Relatively Prime number के लिए कि जिनका HCF 1 हो, जिन दो संख्या का HCF 1 हो वह sah abhajya sankhya कहलाता है। ये गलत है, वो कहलाता है apekshit abhajya sankhya। ठीक है, याद रखिएगा, एग्जाम में गलती नहीं करना है। तो हम लोग देख लिए sah abhajya sankhya, बहुत आसान। अब देखेंगे Twin prime number, judwa abhajya sankhya क्या होता है। दो abhajya sankhya का समूह जिनके बीच दो का अंतर हो, मतलब ऐसा दो ठो abhajya sankhya लेना है जिनके बीच दो का ही अंतर हो, ज्यादा नहीं। जैसे 3 5 दोनों के बीच कितना का अंतर? दो का अंतर। 29 31 दोनों के बीच कितना का अंतर? दो का अंतर। 5 7 दोनों के बीच दो का अंतर। 11 13 दोनों के बीच दो का अंतर। ये क्या है ना, ये आप पढ़ के रखो, आपको पता होना चाहिए। और एग्जाम में ऐसा आ सकता है कि इनमें से कौन Twin prime number है, आपका ऑप्शन में ये भी रहेगा, ऑप्शन में आपका ये भी रहेगा, आपको पता तो होना चाहिए। ठीक है, तो ये समझ में आ गया। मतलब ऐसा abhajya sankhya, ऐसा दो abhajya sankhya जिनके बीच दो का अंतर हो। ठीक है, चलिए तीसरा देखते हैं Relatively Prime number क्या होता है। जिन दो संख्या का HCF 1 हो वह Relatively Prime number कहलाता है। मतलब कोई भी दो संख्या का HCF 1 होना चाहिए, जरूरी नहीं है कि वो abhajya sankhya ही हो। ठीक है, कोई भी संख्या होना चाहिए। जैसे 4 9 दोनों में कौन कॉमन है, मतलब ऐसा कौन सा संख्या है जो दोनों को काट देता है।
2 सिर्फ 4 को काट पाता है, 9 को नहीं काट पाता है। 3 सिर्फ 9 को काट पाता है, 2 4 को नहीं काट पाता है। तो इसलिए दोनों में कॉमन कौन है? एक है, एक ही है जो 4 को भी काटेगा और 9 को भी काटेगा। उसी तरह यहाँ भी HCF 1, यहाँ भी HCF 1, यहाँ भी HCF 1। मतलब ये हम कह सकते हैं कि Relatively Prime number apekshit abhajya sankhya में वो सभी नंबर आएगा जिनका HCF 1 हो। Twin prime number भी आएगा इसके अंतर्गत, sah abhajya sankhya भी आएगा इसके अंतर्गत, जिसको Coprime number बोलते हैं। कहने का मतलब कि Coprime number और twin prime number relatively prime number हो सकता है। क्यों? क्योंकि इस सब का भी HCF तो एक ही होता है, इनका भी HCF 1, इनका भी HCF 1। और इसका परिभाषा क्या है कि दो संख्याओं का HCF 1 होना चाहिए। तो इसके अंतर्गत Twin prime number और Coprime number दोनों आ सकता है। ठीक है, तो एक लाइनर क्वेश्चन ऐसे बनता है, सभी Coprime number और सभी twin prime number relatively prime number होगा, लेकिन Relatively Prime number कभी भी ना तो Coprime number होगा ना ही Twin prime number होगा। समझ रहे हैं क्यों? अगर हम 4 9 क्या इसके अंतर्गत फिट बैठेगा? 4 9 तो अभाज्य संख्या नहीं है। समझ रहे हैं बातों को? तो चलिए हम आगे देखते हैं कि perfect number क्या होता है, पूर्ण संख्या। बहुत ही इंटरेस्टिंग है। वो पूर्ण संख्या नहीं जो 0 1 2 3 वो वाला नहीं, perfect number एग्जाम में SSC पूछ चुका है। फिर देखेंगे दो संख्याओं के बीच परिमेय संख्या कैसे निकालते हैं, दो संख्याओं के बीच अपरिमेय संख्या कैसे निकालते हैं। ठीक है, जो भी बात हम आपको बताए हैं बोल के कि सभी Coprime number और twin prime number relatively prime number हो सकता है, आप क्या कीजिए उसको अपने कॉपी में लिख लीजिए। ठीक है, लेकिन Relatively Prime number ना तो Twin prime number होगा ना ही Coprime number होगा। समझ रहे हैं ना? बहुत बढ़िया। चलिए हम देखते हैं perfect number क्या होता है। Perfect number जिसको हिंदी में बोलते हैं पूर्ण संख्या। एग्जाम में पूछ देगा कि इनमें से कौन पूर्ण संख्या है। ऑप्शन ए में है आपका 6, बी में है 9, सी में है 10 और डी में है नन, मतलब इनमें से कोई नहीं। बताओ कौन सा है। तो देखिए perfect number या पूर्ण संख्या होता क्या है। अगर आप हिंदी माध्यम के बच्चे हैं तो एग्जाम में अगर पूर्ण संख्या पूछे तो पहले जाके उसका इंग्लिश चेक कीजिएगा कि उसका अंग्रेजी, क्योंकि आपका जो ऑनलाइन एग्जाम होता है उसमें लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन होता है, तो आप जाके देख लो कि ये पूर्ण संख्या का जो अंग्रेजी वो perfect number है या नहीं है। ठीक है, तो अगर perfect number होगा तो हम बता रहे हैं कि ये perfect number होता क्या है। देखो जैसे 6 का ऑप्शन ए चेक करते हैं, 6 का गुणनखंड यानी फैक्टर कौन कौन है। पहले तो 1 है, दूसरा 2 है, द्वितीय 6, 3 दूना 6, 4 से कटेगा ये नहीं, 5 से कटेगा नहीं, 6 से कटेगा, हाँ कट जाएगा एक बार में। तो क्या करना है, कोई भी संख्या का सभी गुणनखंड लिखना है, उसके सभी फैक्टर को लिखना है और जो खुद है उसको हटा देना है। अब क्या करेंगे, जितना उसका गुणनखंड है सबको जोड़ना है, 3 2 5 1 6। अगर किसी संख्या का गुणनखंडों का योग खुद को छोड़ के खुद संख्या के बराबर हो तो वह कहलाता है perfect number, पूर्ण संख्या। उसी तरह 9 का चेक करते हैं, 9 पहला गुणनखंड 1, 2 से कटेगा नहीं, 3 से कट जाएगा, 4 से कटेगा नहीं, 5 से कटेगा नहीं, 6 से नहीं, 7 से नहीं, 8 से नहीं, 9 से कटेगा। तो क्या बोला है, खुद को हटा देना है, हटा दिए। अब दोनों को जोड़ो, 3 1 4, क्या संख्या के बराबर हुआ? नहीं, तो ये perfect number नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है। उसी तरह 10 का चेक कर लो, पहला गुणनखंड 1, दूसरा 2 5 10, 3 से कटेगा नहीं, 4 से कटेगा नहीं, 5 से कटेगा, 5 दूना 10, फिर 6 से भी नहीं कटेगा, 7 से भी नहीं कटेगा, 8 से भी नहीं कटेगा, 9 से भी नहीं कटेगा, 10 से कटेगा। खुद को छोड़ देना है, जो 5 2 7 1 8, क्या संख्या के बराबर है? नहीं है। तो इनमें से कौन पूर्ण संख्या है, perfect number है? तो 6 है। समझ गए, perfect number क्या होता है कि उनका गुणनखंडों का योग खुद को छोड़कर खुद संख्या के बराबर होना चाहिए, तो वो perfect number कहलाता है या पूर्ण संख्या कहलाता है। ठीक है, तो चलिए अब हम देखते हैं कि दो संख्याओं के बीच परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या कैसे निकालेंगे। बहुत ही सिंपल है मेरे भाई। देखो, ए और बी के बीच परिमेय संख्या कैसे ज्ञात करना है, याद रखना ए के प्लस बी बटा के प्लस 1। इसमें जो है आपका के क्या है, के के जगह आप 1 लो, 2 लो, 3 लो, 4 लो, 5 लो, ऐसे ऐसे बढ़ते जाओ। तो पहला परिमेय संख्या अगर निकालना हो हमको ए और बी के बीच, तो के बराबर पहले 1 लेंगे, तो के का मान 1 भरेंगे तो ए निकल जाएगा, ए प्लस बी बटा 1 प्लस 1 तो 2। पहला परिमेय संख्या ए प्लस बी बटा 2। दूसरा परिमेय संख्या क्या हो जाएगा, अब के बराबर 2 लेंगे तो 2 यहाँ लेंगे, 2a plus B बटा के का मान 2, 2 और 1 3, 2a plus B बटा 3। तो अब एग्जाम्पल लेते हैं। इसी तरह से आप के का मान अलग अलग लेके ए और बी के बीच परिमेय संख्या निकाल सकते हो। तो एग्जाम्पल हम लेते हैं, 2 और 3 के बीच परिमेय संख्या।
अब देखो क्या करना है, हमको पता है ये a है, ये b है। फॉर्मूला क्या है, a k plus B बटे k plus 1। ए के, तो हमको k के जगह क्या करना है, 1 2 3 ऐसे लेते रहना है, ठीक है। तो सबसे पहले एक के का मान 1 लेते हैं, तो ए के प्लस बी, तो पहले इसको लिख लेते हैं फिर आराम होगा समझने में आपको। के प्लस 1, देखो के बराबर 1 लिए, ए के जगह 2 है तो 2 प्लस बी, बी के जगह कौन है 3 बटा के प्लस 1, के का मान क्या लिए है अभी 1 लिए हैं, तो 1 प्लस 1 2, तो मतलब 5/3 2 5/2, ये पहला परिमेय संख्या हो गया। उसी तरह दूसरा परिमेय संख्या निकालेंगे, के बराबर 2 लेंगे, तो जब के बराबर 2 लेंगे हम तब क्या हो जाएगा, 2k, के का मान 2, तो मतलब यहाँ भी 2 यहाँ भी 2, ए है 2 और के भी लिए 2, 2 दूना 4 प्लस बी कितना है 3 बटा के प्लस 1, के कितना लिए 2, 2 प्लस 1 3, 4 3 7/3। इसी तरह से आप के का मान 3 4 लेके अलग अलग परिमेय संख्या निकाल सकते हो ए और बी के बीच, मतलब 2 और 3 के बीच, ठीक है। अब हम लोग सीखते हैं कि दो संख्याओं के बीच अपरिमेय संख्या कैसे निकालेंगे। आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं अपरिमेय संख्या। ए और बी के बीच अपरिमेय संख्या, इरेशनल नंबर अंग्रेजी में बोलते हैं, ठीक है। तो इसका होता है क्या, अंडर रूट ए बी कर दो, क्यूब रूट ए बी कर दो, ये पहला परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या हो गया, ये दूसरा अपरिमेय संख्या होगा। एग्जाम्पल ले वही लेते हैं, 2 और 3 के बीच अपरिमेय संख्या, तो क्या होगा, क्यू अंडर रूट 2 गुना 3 मतलब 2 3 6, ये पहला अपरिमेय संख्या हो गया। दूसरा अपरिमेय संख्या क्या, क्यूब रूट 2 गुना 3 मतलब क्यूब रूट 6, ये दूसरा अपरिमेय संख्या हो गया। समझ गए? तो परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या ऐसे निकालेंगे जब भी दो संख्याओं के बीच का पूछे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं एक और बढ़िया वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।